Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:2 या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। I hope आप सभी लोगों का आज का दिन बहुत ही अच्छा गया होगा। सबसे पहले हम लोग उन stocks को डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ आज के Intraday सेशन के लिए शेयर किया था। तो आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक था HDFC, जिसके अंदर आज हम लोग को एक बेहतरीन ब्रेकआउट देखने के लिए मिला और उसके बाद इसके अंदर एक बेहतरीन मोमेंटम भी मिलता हुआ नजर आया है और ये हमारे टारगेट को सक्सेसफुली अचीव किया है। और आप में से जितने भी लोग मेरे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन किए हुए हैं उन लोगों को मैंने इसके बारे में अपडेट भी दिया था। हम लोग देख सकते हैं कि शुरुआत में ये 2760 के आसपास में रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, तो इसलिए मैंने आप लोगों को अपने TELEGRAM CHANNEL पर बता दिया था कि HDFC अभी रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, तो आप लोग अपना 70% क्वांटिटी बुक कर सकते हैं। और अगर ये 2760 को ब्रेक करता है तो फिर इसके अंदर ईजिली हम लोग को 2770 का टारगेट देखने के लिए मिल सकता है। तो 2770 के टारगेट के लिए हम लोग रिमेनिंग क्वांटिटी का स्टॉप लॉस जो है वो ट्रेल कर देंगे, ताकि अगर नीचे चला जाए तो हम लोग को उसमें ज़्यादा लॉस नहीं हो। और हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि HDFC के अंदर हम लोग को सेम वही चीज़ देखने के लिए मिला। अगर हम लोग यहाँ पर 2760 के आसपास में एक लाइन ड्रॉ करेंगे तो हम लोग देख सकते हैं कि ये बार बार यहीं पर आकर के रेजिस्टेंस फेस कर रहा था और फिर यहाँ पर जब इसके अंदर एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिला तो एक और अच्छा खासा मोमेंटम इसके अंदर आप लोग कैच कर सकते थे। तो ट्रेडर्स I hope आप सभी लोगों को मेरी ये एनालिसिस पसंद आई होगी और इसके अंदर आप सभी लोगों ने एक बेहतरीन प्रॉफिट जनरेट किया होगा। आज के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक था अडानी इंटरप्राइजेज, जिसके अंदर हम लोग को एक बार फिर से बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने के लिए मिला और इसके अंदर हमारा जो टारगेट था यानी कि 1850 का, जिसको ये बहुत ही अच्छी तरह से अचीव किया। हम लोग देख सकते हैं फिर ये अपने इसी लेवल्स को रीटेस्ट करने के लिए भी आया और उसके बाद फिर से इसके अंदर हमारा जो टारगेट था वहीं तक का हाई इसके अंदर देखने के लिए भी मिला है। तो I hope आप सभी लोगों ने इसके अंदर भी एक बेहतरीन प्रॉफिट जनरेट किया होगा। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक था रिलायंस। रिलायंस के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि 2350 के ऊपर में हम लोग को इसे बाई करना था और यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने के लिए मिला था और ये जाकर के एग्जैक्टली हमारा जो टारगेट था उसको अचीव किया है। हालांकि पर्सनली रिलायंस का जो ट्रेड था वो मुझसे मिस हो गया था क्योंकि रिलायंस के अंदर बहुत ही स्पीड में मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिला था। लेकिन अगर आप में से किसी ने भी इस मोमेंटम को कैच किया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मुझे ये जानकर के बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक था हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोगों ने बाई साइड के लिए अपने ट्रेड को प्लान किया था, लेकिन अगर आप लोगों को मेरी कल की वीडियो याद है तो कल के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो इसके अंदर हम लोग सेलिंग साइड में भी एक छोटा सा ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, हल्का सा कम क्वांटिटी में। तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जब इसके अंदर ये ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला, फिर ये इसको बहुत ही अच्छी तरह से रीटेस्ट करने के लिए भी गया और फिर इसके अंदर एक शानदार फॉल होता हुआ नजर आया है। तो अगर आप में से किसी ने भी इस ट्रेड को इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक था बलरामपुर चीनी। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग को कोई भी एंट्री नहीं मिल पाया क्योंकि आज ये बहुत ही ज़्यादा गैप अप ओपन हो गया था। और आज के लिए ट्रेडर्स मेरा आखिरी Intraday स्टॉक था एसबीआई कार्ड, जिसके अंदर आज हम लोग का स्टॉप लॉस हिट हुआ है। हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि सेवन थ्री फाइव के लेवल्स को ये ब्रेक कर दिया था और उसके बाद कंटिन्यूअस यहाँ पर हम लोग को बायर्स और सेलर्स के बीच में एक फाइट देखने के लिए मिल रहा था, जहाँ पर ये जो कैंडल है वो दिखला दिया था कि बायर्स का यहाँ पर जीत हो चुका है और इसके बाद हमारा जो स्टॉप लॉस था इसके अंदर वो हिट कर गया। तो आज के लिए ट्रेडर्स एसबीआई कार्ड एकमात्र ऐसा स्टॉक रहा जिसके अंदर हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है, बाकी सारे के सारे स्टॉक्स में हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव हुआ है। तो I hope आप सभी लोगों को मेरी आज की एनालिसिस पसंद आई होगी और इतने बेहतरीन रिजल्ट्स के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में आप लोग मेरे TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ stockmarket से जुड़े हुए अपडेट्स, साथ ही में लाइव मार्केट में Intraday चार्ट्स की एनालिसिस या फिर किसी स्टॉक के अंदर कोई भी पैटर्न या ब्रेकआउट ब्रेकडाउन मुझे देखने के लिए मिलता है तो उन सारी चीज़ों का अपडेट्स मैं आप लोगों के साथ यहीं पर शेयर करता हूँ। आज के दिन भी मैंने दो Intraday स्टॉक की एनालिसिस आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर किया था, जिसमें से आईजीएल के अंदर हम लोग को एक बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट देखने के लिए मिला और इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि ब्रेकआउट आने के बाद कितना शानदार मोमेंटम हम लोग यहाँ पर कैच कर सकते थे। तो अगर आप में से किसी ने भी आईजीएल के अंदर कोई भी ट्रेड आज प्लेस किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, मुझे ये जानकर के बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। हालांकि बजाज फिनसर्व में हमारा एक स्टॉप लॉस भी हिट हुआ है। जिन लोगों ने इसके अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया होगा निश्चित तौर पर उनका एक छोटा सा स्टॉप लॉस भी गया होगा। लेकिन जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हमारा जो स्टॉप लॉस होता है वो बहुत ही कम होता है टारगेट के कंपैरिजन में। तो अगर किसी स्टॉक के अंदर हमारा स्टॉप लॉस भी हिट होता है तो कोई ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है। वैसे भी उसके मुकाबले हम लोग को मैक्सिमम स्टॉक्स में टारगेट अचीव होता है, वो भी more than one is to two risk reward ratio के साथ में। तो I hope traders आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही होगी और अगर आप लोग मेरे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसका जो लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। आप में से बहुत सारे लोग मेरी वीडियोस को देखते तो जरूर है लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो उन लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मुझे थोड़ा सा और मोटिवेशन मिल सके कि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से बेहतरीन Intraday stocks खोज करके लाया करूं ऑन द डेली बेसिस। तो चलिए अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और जिन स्टॉक्स के अंदर हम लोग को पोटेंशियली कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा टेकएम। टेकएम के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर एक बहुत ही शानदार असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। पिछले पंद्रह बीस दिन से टेकएम अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने का ट्राई कर रहा है लेकिन अभी तक सक्सेसफुली नहीं ब्रेक कर पाया है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है तो फिर हम लोग को इसके अंदर एक बहुत ही अच्छा खासा Intraday मूव देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा दिन से खुद को इसी जोन में कंसोलिडेट करते हुए दिख रहा है। तो इसीलिए ट्रेडर्स टेकएम को कल के लिए आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग इसे नोट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।
लेकिन बेटर यही रहेगा कि आप लोग भी मेरी तरह सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लीजिए ताकि लाइव मार्केट में आप लोग और भी ज़्यादा क्लैरिटी के साथ अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर पाएँ। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहेगा अमराजा बैटरीज। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा यहाँ पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। आज भी अगर हम लोग बात करें तो इसके अंदर एक सेलिंग प्रेशर बनते हुए हम लोग को दिख रहा है। तो ऐसे में अगर ये आज के ही मोमेंटम को कंटिन्यू करता है और नीचे आकर के अपने इस नेकलाइन को ब्रेक कर देता है तो फिर इसके अंदर हम लोग को एक और सेलिंग प्रेशर क्रिएट होता हुआ दिख सकता है और इसके अंदर हम लोग एक अच्छा खासा Intraday मूव भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स अमराजा बैटरीज को भी कल के लिए आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा एसबीआई लाइफ। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न हम लोग को बनते हुए दिख रहा है। सिमिलर काइंड ऑफ पैटर्न यहाँ पर टेकेम के अंदर भी हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा था और टेकेम को हम लोगों ने अपने रडार पर रखा है। तो इसीलिए एसबीआई लाइफ को भी कल के लिए हम लोग अपने रडार पर रखने वाले हैं। अगर कल ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है तो फिर इसके अंदर भी हम लोग एक बेहतरीन Intraday मूव कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए एसबीआई लाइफ को भी कल के लिए आप लोग जरूर अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा टाटा कंज्यूमर। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में यहाँ पर एक पेनेंट पैटर्न भी हम लोग बनते हुए देख सकते हैं। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है जहाँ पर ऑलरेडी ये बहुत बार सपोर्ट लेता हुआ हम लोग को नजर आ रहा है, तो उस केस में इसके अंदर हम लोग डबल कंफर्मेशन के साथ अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं और एक अच्छा खासा Intraday मूव कैप्चर कर सकते हैं। इसका भी लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा कमिंस इंडस्ट्रीज। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये बहुत बार ऑलरेडी इस सपोर्ट जोन पर सपोर्ट ले चुका है और पिछले दो दिन में लगभग तीन बार आकर के ट्राई कर रहा है इसको ब्रेक कर देने के। तो ऐसे में कल अगर ये सक्सेसफुली इसको ब्रेक कर देता है और इसके नीचे सस्टेन करता है तो एक अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर हम लोग को इसके अंदर क्रिएट होता हुआ नजर आ सकता है। तो इसीलिए जरूर आप लोग इसे अपने रडार पर रखिएगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि पिछले दो महीना से ये बहुत ही खूबसूरती से इसी जोन पर आकर के सपोर्ट ले रहा है। तो ऐसे में कोई भी ब्रेकआउट इसके अंदर देखने के लिए मिलता है और अगर उसको ये सस्टेन कर लेता है तो एक बहुत ही बेहतरीन Intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स इसे भी जरूर आप लोग अपने रडार पर रखिएगा। तो ट्रेडर्स कल के लिए आप लोग इन सारे stocks को अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और इन सभी stocks के साथ साथ कल के लिए आप लोग दो और Intraday stocks को अगर चाहे तो अपने रडार पर रख सकते हैं, जैसे कि इन्फोसिस। इन्फोसिस के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो मेजर रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। तो ऐसे में कल अगर ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है तो एक अच्छा खासा मोमेंटम इसके अंदर भी आप लोग कैच कर सकते हैं। और इसके साथ साथ आप लोग सिप्ला को भी अपने रडार पर रख सकते हैं, क्योंकि अगर हम लोग डेली टाइम फ्रेम में भी सिप्ला को देखेंगे तो आज बहुत ही बेहतरीन ब्रेकआउट हम लोग को यहाँ पर देखने के लिए मिला है। और अगर आज का डेली कैंडल को भी ध्यान से देखेंगे तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग कैंडल बनते हुए नजर आ रहा है।
तो ऐसे में कल अगर ये अपने आज के हाई को ब्रेक कर देता है, यानी कि 920 के ऊपर में जाकर के सस्टेन करता है, तो एक और अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो ट्रेडर सिप्ला और इन्फोसिस का जो लेवल्स है वो मैं अभी आप लोग के लिए यहाँ पर अपडेट नहीं कर रहा हूँ। अगर आप लोग चाहे तो नीचे कमेंट सेक्शन में खुद से अपडेट कर सकते हैं लिख करके। लेकिन अगर कल के लाइव मार्केट में इन दोनों स्टॉक्स के अंदर कोई भी ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है तो इन दोनों का जो प्रॉपर लेवल्स है वो मैं आप लोगों के साथ अपने TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर दूंगा, तो इसीलिए आप लोग जरूर इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। और अगर आप लोग मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हैं तो मैंने आप लोगों के लिए अपना EMAILD ID का लिंक और साथ ही में INSTAGRAM ID का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। वहां से आप लोग मुझसे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं और आप लोगों का जो भी डाउट्स होगा उसको सॉल्व करने का मैं पूरा ट्राई करूंगा। तो आई होप ट्रेडर्स आप लोगों को मेरी आज की एनालिसिस पसंद आई होगी। इसी के साथ हम लोग आज की अपनी इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। धन्यवाद।